हालो कैसे हैं स्वागत है राज क्लासिस में आज बीएसी बेस्ट में अगला लेक्टर के स्टार्ट करते हैं ठीक है ये हमारा पाल टेक्निक और तुमारा एंजिनिंग के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है और जी आई सी एल टी पीजी टी ठीक है किसी भी स्टेट का एक्जाम हो उतके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है जैकोबियास ठीक है इंजिनिंग में पूछा जाता है तुमारा और पाल टेक्निक में चल लाएंगे रेगनर और बीएसी बेस्ट में बीएसी में हर इंवेस्टी में इसका डिदर्प्सन होता है ठीक है और PGT लेविल के जितने भी एक्जाम है हमारे स्टेट के उनमें सरी में ये पूछा जाता है GIC में LT में ठीक है PGT में ओके तो आज इसको स्टार्ट करते हैं बहुत ही अच्छा टॉपिक है ठीक है तो जैकोबियास में दो चीज़े रहती है हमारी एक तो फंक्स अच्छा लिए है तो हमें एजनी वर्यल चाहिए तो हैसेisée रहेस ही डितरमेंट वनता है गोर्ट टेमेंट होता है हमारा ह्लोर में तो फंक्सन चेज में होता है और कॉलम में ब्लट रही ब्ल्स नहीं होता हैहा है इजमरेल इसफ यूफ है इस यंट Có यूट रहा फंक्सन डेल U1 upon X1 डेल U1 upon X2 डेल U1 upon X3 अब टू डेल U1 upon X यहां से इक बात निकल के आ रही है जो function होता है वो row में change नहीं होता है ठीक है? और column में variables change नहीं होता है ठीक है? यह बाता है X3 डाट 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 डाल U2 upon डेल X 1, 2, 3, N करिए है ठीक है? अब टू डेल U3 upon डेल X1 डेल U3 upon डेल X2 डेल U3 upon डेल X3 अब टू डेल U3 upon डेल X3 ठीक है? यह N variable है XR अब इलको हम अब लास्ट टर्म लिख देते हैं डेल UN upon डेल X1 डेल UN upon डेल X2 डेल UN upon डेल X3 अब टू डेल UN upon XN यह हमारा डेटर्मेंट होता है वो जर्पोगियन्स होता है रो में function no change रो में क्या होता है? function function no change column में variables no change variables no change यह बात नमात में रखनी है यह रो होते हैं हमारे क्या होते हैं? यह रो और यह क्या होते हैं? नमारे column होते हैं क्या होते हैं? column होते हैं column होते हैं ठीक है तो एक बात इसकी definition में यह जहांगत में होती है कि row में function change नहीं होता है और column में variables change नहीं होता है यह आपको यह definition इसकी पता है तो आप इसे easily कर पाएंगे in this comment is called a a Jacobian Jacobians of u u1 u2 up to u1 with respect to x1 x2 एक्स्ट्री अप्टू एक्स्ट यह हमारा जयकोरियन्स होता है एंड डिनोटड बाई डिनोटड बाई डेल यूवन यूटू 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 अप्टू यूटू अपॉन अपॉन डेल एक्सटू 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 अप्टू एक्सटू इसको ऐसे करके डिनोट कर देते हैं ठीक है या और जैकुवियंस of u1, u2, u3 up to u1 यह इसका notation होता है ठीक है जैकुवियंस u1, u2, u3 up to u1 या फिर ऐसे लिख सकते है function उपर variable नीचे ठीक है यह इसका definition होता है ठीक है note में हम लिख देते है two order के लिए और three order के लिए ओके इसको erase करते है ठीक है फिर आप इसका screen shot ले ले ठीक है अब देखो two order की बात करते है if जैसे लिख देते हैं U, B, W are the function यह क्या है function है U, B, W are the function of these independent variable variables X, Y, Z X, Y, Z then then the determinant so देखो यह से जैकोबियस of U, B, W equals to del U, B, W upon del X, Y, Z equals to three determinant हमारा बनेगा del u upon del x, del u upon del y or del u upon del z or del v upon del x, del v upon del y or del v upon del z del w upon del x, del w upon del y, del w upon del z यह पुर्ता है हमारा जयकुवियंस UVW with respect to XYZ इसको हम ऐसे लिख सकते हैं तू वैरिवर्स के लिए यह थ्री के लिए है यह तू के लिए लिख दे रहा है हम एक वज़र्ट जयकुवियंस of UV इक वैर्स टू डू फंक्शन है देखो और लिख देते हैं if U, B are the function of these two independent तो देखो जैकुवियस यूवी यूपल्स टू यूवी फंक्शन है और एक्स वाई हमारा क्या है वैरी वल्स है तो इसकी यह जो डेटर्मेंट होगा डेल यू अपोन डेल एक्स डेल यू अपोन डेल वाई और डेल यू डेल वी अपोन डेल यू डेल वी अपोन डेल यू यह नोटेशन रहेगा ठीक है आप इन्हें अच्छे से लिख लें नोट कर लें इसकी इन सौर्ट देलें इसका ठीक है, इसको अच्छे से आप लिख लें, अब देखो, एक note में लिख लें, अच्छा रज़रेट है, उसको लिख देते हैं, ठीक है, इसको erase करते हैं, ओके, देखो, note में लिख लें, del u1, u2, u3, up to ul, upon del x1, x2, up to xn, कैसे लिख लिख लें, यह function है, u1, u2, u3, up to ul, upon del x1, x2, x3, up to xn, यह हमारे क्या है, variables हैं, तो इसको हम direct क्या लिख सकते हैं, del u1, upon del x1, into, del u2, upon del x2, del u3, upon del x3, dot dot dot, del ul, upon del xn, यह अपने आपने एक रज़र्ट है, जो है अपुवियन्स का, इससे कुछ question भी आपके बनते हैं, आप इसका screenshot ले ले, इसको note कर ले, ठीक है, फिर question को discuss करते हैं, ओके, बहुती अच्छे question मिलेंगे, आप इसका screenshot ले ले ले, इसको erase करते हैं, फिर question एक लिखते हैं, ओके, हाँ, देखो हमने इसका basic आपको discuss कर दिया है, अब देखो question लिखते है question number first एक आया हुआ question है उसको लिख देते हैं if x equals to if x equals to 1 plus v है 1 plus v 1 plus v into u और by equals to u equals to 1 plus u यह बी होगा साहिए यह बी कोस्टा 1 plus u find the jacobians of x y find the jacobians of x y लिख जेते हैं पूरा jacobians of x y with respect to u u, b u, b यह पूछा है इसमें बहुती अच्छा result है बहुती अच्छा question है तो इसमें देखो दो function दिये हैं function कौन से कौन से हैं यह हमारे function दिये हैं तो x, y और variable हमारे क्या दिये हैं variable वल क्या दिये हैं u और b तो jacobians पूछा है x, y और jacobians को लिख देते हैं del x y upon del u और इसका जो expansion रहता है जो यह रहता है del x upon इतर रो में function चेंज नहीं होता है del u और del x upon del v del y upon del u और del y upon del v ओके और column में variables चेंज नहीं होता है यह surplus रहता है आप से अच्छे से लिख लें अब देखो यहां से हम यह दियाता हमें x बराबर u post 1 प्लस v इसको लिख दिया हमने u प्लस u v और by बराबर दिया था b cost 1 प्लस u और by बराबर लिख दिया b प्लस u ओके हमें del u upon del x की जरूवत है del u upon del x हमारा कितना हो जाएगा ने del x upon del u की जरूवत है del x upon del u u का बन हो जाएगा बन प्लस v हो जाएगा और del x upon del v की भी जरूवत है हमें v की respect करेंगे तो u बचता है ठीक है और del y upon del u की जरूवत है हमें u की respect करेंगे तो b हो गया और del y upon del v की जरूवत है b का बन हो गया 1 प्लस u हो जाएगा यहा भी b का बन हो जाएगा u constant यह सब value इसमें भर दें तो यह देखो हमारा जो result बनेगा वो इस type से होगा del x upon del u का value 1 प्लस v और del x upon del v का u और del y upon del u का v और del y upon del v का 1 प्लस u इसकी determinant खोल देंगे this into this this into this 1 प्लस v into 1 प्लस u minus u v इसका multiply कर ले है 1 प्लस u प्लस v plus u v minus u v इससे ही cut off हो गया 1 प्लस u प्लस v this is answer ओके आप इसे अच्छे से लिख ले है इसका screen sort ले ले है ठीक है अगना question और discuss करते है ठीक है तब तक के लिए आप इसे लिखें नोट करें बहुत ही अच्छे question है बहुत ही अच्छा topic है आपका engineering base के लिए bio-technic के लिए BSC के लिए TGT GIC LT के लिए ठीक है TGT में question नहीं बनता है इसका कोई बात नहीं ठीक है इसको erase करते हैं आप इसका screen sort लेने एक और question बहुती most most question है उसको भी discuss करते हैं देखो if x equals to बहुती अच्छा आया हुआ question है if x equals to r plus theta और y equals to r sin theta r sin theta तो इसमें value पूछे बैल number first पूछा है बैल r डैल xy upon r theta डैल xy upon r theta इसका value क्या होगा दूसरे में पूछ लिया है इसका value क्या हुआ तो देखो ये result हमें देख रहा है कि जो first का result होगा उसका reciprocal लेखा हुआ है तो इसका altering होगा इसका answer ठीक है बहुती अच्छा question है इसको देखो discuss करते हैं पीजीटी में पूछा लिया question है पीजीटी पाली टेख में ठीक है और इंजीनिरे इंजीनिरे में भी पूछा लिया question है ठीक है इसको लिखते हैं तो देखो ये result चाहिए तो हमने यहां से क्या किया इसका del x upon del r की हमें आवसकता प्रवी cos theta हो गया ठीक है del x upon del r cos theta हो गया और del x upon del theta equals to ये constant रह जाएगा r cos का क्या होता है minus sin theta ठीक है del y upon del r की हमें जरुवरत पढ़ेगी r का one sin theta और del y upon del theta r constant और cos का sin theta ठीक है अब देखो पहले पार्ट को हम विस्कस कर रहे हैं तो del x y upon del r theta x y हमारा क्या काम कर रहा है function का काम कर रहा है r और theta variables का का काम कर रहे है ठीक है तो इसका expansion determined लिखते है row में function change नहीं होगा ठीक है column में variables change नहीं होगा ओके ये बन जाएगे बात ठीक है इसमें value बर देते हैं देखो अब del x upon del r cos theta है और del x upon del theta sin theta है और del x upon del theta del x upon del theta minus r sin theta है माइनस r sin theta और del y अपन del r sin theta है और del y अपन del theta r cos theta है इसका detonement खोल दे r cos square theta माइनस माइनस प्लस r sin square theta r common हो जाएगा cos square theta plus sin square theta यह हमारा बन होता है यह आप this is answer ठीक है चारोग संदी रहेंगे बनपोन आर जीरो बनपोन आर स्वाइर ऐसे करके तो आपको यह करना है ठीक है आप इसका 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 अपूजित पूछा है तो इसका रजल्ट बनपोन आर हो जाएगा ट्रिकी मेथड से यह साटकर देखना चाहते हैं तो इसका क्या है यह रहसी प्रोकल है तो इसका रजल्ट बनपोन आर हो जाएगा लेकिन हम पूरा करके बताते हैं यह पाल टेक्निक में यह करने बूही आता है आप पीजीटी की लेविल से इसको रहसी प्रोकल के इसाब से इसको erase करते हैं ओके फिर इसका second part discuss करते हैं देखो अब देखो second part के लिए मैं क्या करना होगा पता है इसको first मालने इसको second मालने बर्ग करके add करने first kai square plus second kai square वी get we get so x square plus y square is equal to r square cross square theta plus sin square theta ये बन हो जाता है बन हो जाता है तो r square equals to x square plus by square और r equals to x square plus y square का power 1 y 2 हो जाता है अब ऐसे divide second divide first we get तो ये क्या बन गाएगा r sin theta upon r cos theta equals to y upon x r से r गया 10 theta equals to y upon x ये theta equals to 10 inverse 10 inverse y upon x ये result बने हमारे हमें देखो जरूवत रहेगी किसकी इसका एक्सविंशन खोल रहे then r theta upon then x y equals to अभी function का काम हमारा r और theta कर रहा है और variables का x और y कर रहा है del r upon del x del r upon del y और del theta upon del x और del theta upon del y ok column में function change नहीं होता है variable row में function change नहीं होता है column में variable change नहीं होता है तो हमें देखो इसको third देदे इसको fourth देदे या लग दे from third से del r upon del x की हमें आवस्ता है तो 1 by 2 आगे x square plus y square पर power minus 1 by 2 into 2x ok ये क्या बचता है x upon under root under root लगा देते हैं root लगा देते हैं x square plus y square ठीक है और del r upon del y क्या मिल जाएगा y के respect करेंगे तो 1 by 2 आगे x square plus y square पर power minus 1 by 2 1 गड़ता है into 2y by 1 से ही कर जाएगा by upon root x square plus y square ठीक है ये value बन जाती है ठीक है अब देखो थोड़ा सा और जरूरत पलेगी ये value बचती है अब लिखोए हैं from root से del theta upon del x del theta upon del x del वसका क्या होता है 1 upon 1 plus x square by square upon x square into अंदर का कर आओगे x के respect x का बन उपर ले जाए minus बल जाएगा minus by upon x square हो जाएगा x square ये cut off हो जाएगा तो by upon x square plus by square लासा लेले ये उपर पहुँच गया से ये cut गया ठीक है एक और value बचती है यहां लिख देते हैं del theta upon del y 1 upon 1 plus y square upon x square into इसका कर आओगे अंदर का by the 1 1 upon x तो एक x कट off हो जाएगा एक x उपर पहुँच जाएगा x square plus y square ये सभी value in this में बढ़ दो ठीक है ये सभी value इसमें बढ़ देते हैं उपर से थोड़ा सा erase कर देते हैं आप इसका screen shot दे ले ठीक है और देखो लिख दे हैं del r theta upon del x y equals to value बढ़ देखो del r upon del x हमारे ये मिला x upon under root x square plus y square और del r upon del y मिला y upon under root x square plus y square ओगे और del theta upon del x मिला minus y upon x square plus y square under root नहीं आया न root नहीं रिवर्ष्ट और ये मिलाएगा x upon under root x square plus y square इसका expansion only this into this this into this ठीक है तो ये x square हो जाएगा x square upon ये कितने हो जाएगी power x square plus y square power 3y 2 plus y square minus minus plus y square x square plus by square power 3y 2 हो जाएगा इसको एरेज करते वही LCM ये same हो गया x square plus by square power 3y 2 अरो ये आदहा आदहा और एक कितना होता है जेड़ी तो होता है उपर बन गया x square plus y square और x square plus y square की value r square है r square है और ये चे r square power power 3y 2 ठीक है तो ये कितना हो गया 3 हो गया इससे ही कट गया r square by r square power 3 ये कटब हो गया बन अपन ये this is answer हो जाएगा ठीक है और एक अपन आप दे रहे हैं तो बन अपन आप सीधा बैसी प्रोकल इसका कर सकते हैं ठीक है आप इसे अच्छे से कलने ठीक है जाकोबिया उसमें और question बनते हैं और एक दो फर्मूले और अगली अक्सायज में बनते हैं जब हमारे relation x और y में भी रहते हैं तो उनको भी discuss करेंगे पहले इनके question और discuss कराएगे उसके बाद आगे बढ़ते हैं तब तक के लिए आप इसे अच्छे से बात करें दोनों ही question most important हमने discuss कराएगे हैं BSC waste के लिए Pultechnic के लिए EGRIANI के लिए PGT के लिए GIC के लिए LT के लिए बहुत ही important topic है ठीक है आप इसे अच्छे से कर ले है ओके बाई